Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके असाइनमेंट के Status के बारे में। अगर आप अभी दिसंबर 2022 एग्ज़ाम के लिए अपने असाइनमेंट सबमिट करने जा रहे हैं तो आपका जो असाइनमेंट का Status है वो कब तक Update होगा, यानी कि आपने अभी दिसंबर 2022 एग्ज़ाम के लिए जो असाइनमेंट है अगर सितंबर मंथ से सबमिट करने स्टार्ट किए थे, क्योंकि आपके दिसंबर सेशन के जो असाइनमेंट है वो सितंबर मंथ से सबमिट होने स्टार्ट होते हैं और वही आपका सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक आपके असाइनमेंट सबमिट होते हैं। तो ऐसे में अगर आप अपने असाइनमेंट सबमिट करते हैं तो आपके असाइनमेंट का जो Status है वो कब तक Update किया जाता है। तो दोस्तों, आपके जो असाइनमेंट का Status है वो लगभग चार से पाँच महीने लग जाते हैं Update होने में। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी आपने जून 2022 टर्म एंड एग्ज़ाम के लिए असाइनमेंट सबमिट किए थे और स्टूडेंट्स ने मार्च अप्रैल में असाइनमेंट सबमिट किए थे, वही आपका अभी अक्टूबर नवंबर तक Status आ रहा है और अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स का तो Status भी नहीं आया है। तो उनके जो असाइनमेंट है मार्च अप्रैल में सबमिट हुए थे और अभी उनका Status आ रहा है, यानी कि कह सकते हैं छः सात महीने उनका Update होने में लग गया। तो अगर अभी आप अपने असाइनमेंट सबमिट करेंगे तो आपका Status भी वही फरवरी मार्च तक आएगा। और आपके असाइनमेंट का Status जब आता है जब आपका रिजल्ट आता है। अगर अभी आप दिसंबर 2022 का एग्ज़ाम देंगे जो कि दिसंबर में होने वाले हैं, तो आपका जो Status है, आपका रिजल्ट दिसंबर 2022 एग्ज़ाम का, वही जनवरी तक तो आपके एग्ज़ाम है, यानी कि जनवरी फरवरी में रिजल्ट आएगा। इसलिए आपका जो असाइनमेंट का Status है वो भी फरवरी मार्च तक Update होगा। इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे थे कि हमने अभी असाइनमेंट सबमिट की है अक्टूबर मंथ में या सितंबर मंथ में या नवंबर मंथ में, तो हमारा जो असाइनमेंट का Status है वो शो ही नहीं हो रहा है, वहाँ पर नोट फाउंड शो हो रहा है। तो वहाँ पर इसलिए शो नहीं हो रहा है क्योंकि अभी आपने असाइनमेंट सबमिट किए, इतनी जल्दी आपके असाइनमेंट का Status वेबसाइट पर Update नहीं होता है। इसे Update होने में कम से कम चार से पाँच महीने लग जाते हैं और कभी-कभार तो इसे काफ़ी टाइम लग जाता है। इसलिए आपको अभी वेट करना होगा। अगर आपने अभी असाइनमेंट सबमिट किए हैं या सबमिट करने वाले हैं, आपके असाइनमेंट का Status फरवरी मार्च से पहले नहीं आने वाला, क्योंकि अभी तो उन स्टूडेंट्स का असाइनमेंट का Status Update किया जा रहा है जिन्होंने जून 2022 सेशन के लिए अपने असाइनमेंट सबमिट किए थे। और अगर आपने अभी जून 2022 टर्म एंड एग्ज़ाम के लिए असाइनमेंट सबमिट किए थे तो आप वेट करें, आपके भी असाइनमेंट जल्दी Update कर दिए जाएंगे, क्योंकि जो स्टूडेंट्स पहले असाइनमेंट सबमिट करते हैं वैसे धीरे-धीरे आपके असाइनमेंट Update किए जाते हैं। जैसे पहले मार्च वालों के, फिर अप्रैल, फिर उसके बाद मई, फिर जून, जुलाई, तो जैसे जैसे स्टूडेंट्स ने असाइनमेंट सबमिट किए थे वैसे वैसे उनका Update आता रहता है। इसलिए आपका भी जो असाइनमेंट का Status है वो जल्दी वेबसाइट पर आ जाएगा। और अगर किसी कारणवश किसी भी स्टूडेंट्स का असाइनमेंट का Status नहीं आता है तो आपको क्या करना है, आपको IGNOU को मेल करना है। आपका जो भी रीजनल सेंटर है, आप अपने रीजनल सेंटर को मेल करें कि आपके असाइनमेंट का Status नहीं आया है। और मेल में आपको क्या करना है, तो मेल का जो फॉर्मेट है वो आपको मेरे Telegram Channel से मिल जाएगा कि आपको क्या मेल करना है, रीजनल सेंटर को क्या मेल करना है। इसके बाद अगर फिर भी रिप्लाई नहीं आता है तो आप दो तीन बार दोबारा से मेल करें, जिससे कि आपके पास एक ना एक बार तो रिप्लाई आएगा कि आपके असाइनमेंट का Status अभी पेंडिंग क्यों है, आपका Status अभी तक क्यों नहीं आया है। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि अगर अभी आप दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्ज़ाम के लिए अपने असाइनमेंट सबमिट करने जा रहे हैं या सितंबर से नवंबर मंथ तक सबमिट किए हैं आपने, तो आपके असाइनमेंट का Status फरवरी मार्च तक Update किया जाएगा जब आपका दिसंबर का रिजल्ट आएगा। और वही आपने जून 2022 टर्म एंड एग्ज़ाम के लिए जो आपने असाइनमेंट सबमिट किए थे तो उसके असाइनमेंट का Status अभी धीरे धीरे Update हो रहा है। इस मंथ या अगले मंथ तक वो भी असाइनमेंट का Update जल्दी Update हो जाएगा। और नहीं Update हो रहा है तो आपको IGNOU को मेल करना है, मेल का फॉर्मेट आपको मेरे Telegram Channel पर मिल जाएगा। तो दोस्तों I hope आपको video समझ आई होगी। दोस्तों video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।